सेल्फ वास्तु कोर्स की रजिस्ट्रेशन ऑन है, अक्टूबर वाले बैच के लिए इनरोल करो, वास्तु सीखो, हवन सिखाऊँगी, अपने घर की बैलेंसिंग करो। वो फोखा फाकी नहीं होता, ये देख लिया वो प्रॉपर चीज़ों को समझना ज़रूरी है। आप खुद सीखो, अपना खुद करो, अपने ऑफिस का करो, घर का करो, इतना तो सीख ही लोगे ना। बेसिक वास्तु है, बेसिक चीज़ें प्रॉपर आ जाएंगी, साथ में हवन करो, कौन रोक पाएगा। ये ब्रह्मांड का सबसे शक्तिशाली पानी आप पी के देखें, आपके बड़े बड़े कष्टों का निवारण हो जाएगा। ये पानी आपने पीना है 43 डेज तक, उसके बाद भी पिए, लेकिन ये SHAEINA SETH जो बोल रही वो यकीन आपको मिल जाए कि आपकी जिंदगी ये 43 डेज के अंदर अंदर कैसे चमकेगी, आपके बॉडी में जो एक अलग शक्ति महसूस होगी, आपके ना चेहरे पे ऐसा तेज वो दिखेगा कि क्या बताएं। कैसे बनाएंगे वो बताने जा रही हूँ, जिससे क्या होगा, हो जाएगा बेड़ा पार, बदल जाएगी दशा की दिशा, पक्की बात है। जानेंगे हम इस वीडियो में, लेकिन इससे पहले नमस्कार दोस्तों, मैं SHAEINA SETH। कैसे आप दोस्तों? वीडियो के माध्यम से मेरी हर कोशिश कि आपकी जिंदगी बेहतर, सुंदर, माइंड ब्लोइंग, माइंड ब्लास्टिंग ठा बन जाए, जबरदस्त वाली। कैसे हो मेरे पास लोगों? चलो अब मैं फटाफट से इसका प्रोसीजर बताती हूँ। इसके लिए हमको क्या क्या चाहिए? इसके लिए चाहिए हमको 3 दाने रुद्राक्ष के, ठीक? को वो तो आपको मिल ही जाएंगे, कोई ऐसी लंबी चौड़ी बात नहीं। ये यहाँ का है, ये नेपाल का है, ये यहाँ का, वो सब नहीं पढ़ने का। सीधा आप जाएं दुकान पे जाएं, जो पूजा की दुकान होती है, आप उनको बोले कि भाई साहब मुझे 3 रुद्राक्ष चाहिए, पंचमुखी 0 नंबर वाला जो होता है, पंचमुखी रुद्राक्ष 3 ले लो, या अगर आपके पास पड़े हुए हैं आप वो इस्तेमाल कर लो, कोई ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं। उसके साथ साथ देखो ना मैंने क्या क्या डाला है, मैंने रुद्राक्ष डाला है, दिख रहा है? ये होती है चटमंगनी पट ब्याह, बोले तो <laughs> एकदम खटाखट करने का है। ये देखो, है ना, देख रहे हो, 3 रुद्राक्ष है। ये आपको क्या दिख रहा है यहाँ पर? सोना है। ये देखो क्या है, और क्या है दिख रहा है? चांदी है ना। तो चांदी, चांदी मैं कहा अब कौन जाए कौन लाए, आपको पता ही है। मैं तो चम्मच, जब आपको मैंने बताया था कि अपने जब बालों पे आपने सुई लगानी है, मेरे को सुई मिल नहीं रही थी, और मैं तो चम्मच ही लगाना शुरू कर दी। मेरी इतनी भयंकर दशा थी, आपको पता तो है, जो लोग मेरे साथ इतने, अ, पहले से जुड़े हैं, है ना। तो ये मैंने क्या तैयार किया, ये मैंने 3 दाने रुद्राक्ष के डाले हैं, मैंने चांदी का चम्मच डाला है और मैंने सोने का रिंग डाल दिया है ना, क्योंकि टुकड़ा अब कौन जाए कौन लाए। और ये अभी का नहीं है, ये बहुत पहले का है, बट मेरे को एकदम ध्यान आ गया है ना। जब लोगों से बात करती हूँ, उनके क्वेश्चन सुनती हूँ, तो मेरे को तो होता है ना कि कहते हैं ना कैसे अपनी जान निकाल के रख दे शाइना, है एक से बढ़कर एक चीज़ बताती हूँ। और ये वाकई कहने की बात नहीं है, ये कहा जाता है कि 43 डेज में जितना भी भयंकर सूर्य का दोष हो वो कहीं ना कहीं मिटता चला जाएगा।
इसमें आपने तीन दाने रुद्राक्ष के डालोगे, एक कोई भी सोने की रिंग पड़ी हो, कानों का पड़ा हो, कुछ भी सोने का टुकड़ा आप डालो, कितना बड़ा कितना छोटा उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। और एक चांदी का आपने लेना है, ठीक। अब इसको जो है किसी कांच की बोतल, देखो मैंने प्लास्टिक का इस्तेमाल नहीं किया ना बाबा, कांच का किया है ना, तो आपने भी कांच की ही बोतल लेनी है। कांच की बोतल लेने के बाद में आपने ये पाँच दिन तक सूर्य की रोशनी में रखना है। सूर्य की रोशनी में, जैसे जब सूर्यास्त हो जाता है तो बोतल अंदर रख दो, अंदर ले आओ और अपने नॉर्थ ईस्ट में रख दो। फिर उसके बाद अगले दिन सुबह बाहर रोशनी में रख दो, रात होती है अंदर ले आओ। पाँच दिन तक ये पानी तैयार होगा। पाँच दिन के बाद में आपने ये पानी पीना है। मैं ये नहीं कह रही पूरी बोतल पी जाओ, थोड़ा थोड़ा अपने पानी पीने के ग्लास में थोड़ा सा पानी इसको मिलाकर वो पीना आप शुरू करो। आपकी कह ये बोलने वाली बात नहीं, हड्डियों की भी दिक्कत, मन बुझा बुझा रहना, ये ये फैक्ट है। हर जगह ह्यूमिलिएशन मिलनी, ये नॉर्मल नहीं है ना बाबा। हमने तो कभी किसी के साथ गलत किया नहीं, लेकिन कहते हैं ना अपने ऑरा से ही वो वाइब्रेशन एमिट होती है कि लोग हमसे कटते चले जाते हैं, विच इज़ नॉट नॉर्मल. एक पॉइंट पे एक इंसान को लगता है ना यार कि मैंने ऐसा क्या किया, लोग आपसे आपको देखेंगे तो they see you as a, कहते हैं ना एक इंसान को भी तो बुरा लगता है, उसका खुद का कॉन्फिडेंस। कितने बच्चे हैं उनको कितना सब कुछ पता है, कितनी पढ़ाई करी है उन्होंने, लेकिन लोगों को फेस नहीं कर पाते, सिचुएशन से भागते हैं। उनको सब पता है, वो बात कर सकते हैं, वो तो कहते हैं ना बड़े बड़ों को सिखा दे, उनके पास ऐसी नॉलेज है, लेकिन जब वो उनके अंदर कॉन्फिडेंस ही नहीं होगा तो वो क्या बात करेंगे, नहीं तो दुनिया तो खा जाएगी। तो जो इस ब्रह्मांड में, वो हमारे पिंड में, हमारे शरीर में, हम बाकी जो चीजें करते वो तो करनी करनी है, पर हमने अपनी अंदरूनी शक्ति भी तो बढ़ानी है। ये लगातार लगातार आप पानी पियो। टॉप क्लास बोले तो टॉप क्लास, आपको पता है कोई ऐसी फालतू चीज नहीं बतानी कि वीडियो बनानी है जी पैम बैठ गए और बना दी ना। I will tell you those things, मतलब इस, इसकी भी साइंटिफिक वैल्यू है, इसकी भी साइंटिफिक वैल्यू है। फोखा पाकी SHAEINA SETH नहीं करती। आज एक और चीज आपको बतानी है, सूर्य मंगल अगर मंदा असर दे रहे हैं, आप यकीन मान के चले एक छोटा सा काम करना शुरू करें, बेशक संडे से करना शुरू कर दो, बेशक ट्यूसडे से करना शुरू कर दो, कितने लोगों के 99 पे चीजें अटक जाती हैं, है ना। माएँ परेशान है कि बच्चा क्या होते जा रहा है, मेरे बच्चे को वो उसको याद नहीं रहता, अजीब से बिहेव करता है, चिड़चिड़ा, चाहे वो बच्चा है चाहे बड़ा है, ग्रह तो सबके जब से वो इंसान का वो पैदा हो जाता है उसका बस वो मीटर चालू हो जाता है। मैं तो ये मानती हूँ, मैं तो एक जो अभी अभी बच्चा पैदा हुआ है दिन तक का हिसाब दे सकती SHAEINA SETH, इस दिन ज्यादा चिड़चिड़ा होगा, इस दिन ऐसा होगा, इस दिन ऐसा ऐसा होगा, सीधी बात। फोखा पाकी नहीं, तुम्हारे जीवन में तो ये होगा। अरे मेरा जैसा इंसान हो, वो बोले भाई तू जीवन की क्या बात कर रहा है, जो अभी होना है वो बताना, वो गाइड करना। जो लोग बोलते हैं ना ये होगा जीवन में, वो होगा तुम्हारे जीवन, कुछ चीजें तो जेनेरिक है, वो तो हर एक इंसान के साथ आज नहीं कल, कल नहीं परसों तो होता ही होता है। This is not accuracy, I want accurate things. तो अगर मैं मेरे लिए एक्सेप्ट करती हूँ एक्यूरेट, आपको भी वही बताऊंगी। तो अगर मंगल का दोष है, 99 पे चीजें अटक जाती है, बच्चा गलत संगत में जा रहा है, बच्चा याद नहीं रह पाता, पढ़ाई में फेल होता चला जा रहा है, अलग अलग मसले हैं ना। हम बताते हैं आपको क्या करें। मंडे से कर, ये ट्यूसडे से कर लो। क्या करोगे, तांबे का अगर चकोर टुकड़ा अपने को मिल जाए, ठीक, नहीं मिले चकोर टुकड़ा कोई बात नहीं, छोटा सा तांबे का टुकड़ा ले लो, उसके ऊपर आपने केसर का तिलक, केसर में पानी डालो, उसका आपने तिलक करना है। वो तिलक करने के बाद में अपने घर के बाहर जाओगे। घर के बाहर किधर जाओगे, मतलब जैसे आपका अगर सोसाइटी में रह रहे हो, सोसाइटी के गेट से बाहर जाओगे, फोन में कंपास खोलोगे, कंपास में आपको पता चल जाएगी कि दक्षिण दिशा किधर आ रही है। दक्षिण दिशा में जाकर कहीं हल्का सा गड्ढा खोद के वो छोटा सा टुकड़ा गाड़ दें। 43 डेज तक साइकिल आपको बीच में आती है, आपको रोकने की जरूरत नहीं है, जब होगा तो मैं खुद बताऊंगी। और इसकी पावर, पानी की पावर बढ़ाने के लिए, वो तो मंत्र ही भूल गई, इसकी और पावर बढ़ाने के लिए हम क्या करेंगे, ओम सुमुखाय नमः, ओम सुमुखाय नमः, ओम सुमुखाय नमः, सुमुखाय नमः। ये अगर आप पानी आपने तैयार कर लिया, अपने पानी पीने ग्लास में डाला और उसके बाद 108 बार मंत्र जाप करो, दम करो और पी लो। एक नाम बोलकर पानी पी लो अभी, है ना। ये तो हम टाइटल बहुत देख लिए हैं, लेकिन उतना दम नहीं। तो अब ये दमदार चीज है और ये दम कहते हैं ना, अपने अंदर जो चीज उत्पन्न कर देगी आपको उसका हिसाब नहीं। हाँ, ठीक है जी। चैनल को सब्सक्राइब करो, मेरा दिल अपने दिल से जोड़ लो, वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, इसलिए करो सबकी जिंदगी ठा हो जाए। ओके then, bye bye, नमस्कार।